Welcome to this lecture, आज के इस lecture में हम पढ़ने जा रहे हमरा chapter number 13, इसके अंदर हम पढ़ने वाले है file handling concept, तो file handling यानि कि क्या होता है, अब तक हमने जितने भी examples किये, जितने भी programs किये, उसके अंदर आपने देखा होगा, आप input लेते थे यूजर से और साथ ही साथ उसको print भी करवाते थे, आप कई सारे students या फिर employees का data user के तुरू रिट्राइब करते थे, तो वो सभी data क्या आपके permanent store होते थे कहीं पर, नहीं, तो आप data कहीं पर store नहीं करवा सकते थे, just आप program को run करते थे, तो फिर आपको console के window के अंदर वो data मिलता है, जैसा ही आपने console close कर दिया, आपका data भी delete हो कि उन सभी का output हमने कहीं पर भी save करके नहीं रखा, ठीक है लेकिन अब हम क्या करने वाले है, एक नहीं file बनाएंगे, ठीक है कोई भी text file हो सकती है, और आपके PC पर कोई भी location पर आप उसे generate कर सकते हो, तो उस file के अंदर हमारे program से निकला हुआ output, ठीक है वो हम आपर store कराएं तो उसको बोला जाता है file writing, एक नहीं file बनाई है अपने, ठीक है, पूरी की पूरी empty file है, या फिर उस file के अंदर कोई पूराना data भी हो सकता है, अब आपको क्या करवाना है, जो भी आपका C language का output आता है, वो output को वहां से निकाल कर किसी file के अंदर store करवाना है, तो file के अंद आपका console में से निकला हुआ output, store आप easily करवा सकते है, तो उस process को बोला जाएगा file writing, और उसी तरह exit reverse scenario, अगर file के अंदर already data पढ़ा हुआ, तो वो data आपको read करना है, अगर कोई text file के हम बात करें, तो text file के अंदर मौझूद data हम किस तरह से देख सकते हैं, obviously उसको हम notpad के अंद अंदर open करवा कर, फिर हम उस file के अंदर मौझूद सभी data को read कर सकते हैं, लेकिन अब हमें notpad के जरीए नहीं, बलकि अपने C program के जरीए file के अंदर पढ़ा हुआ data को read करना है, उसे देखना है, तो उस process को बोला जाएगा file reading process, तो main हमारे chapter के अंदर, file reading और file writing, दो concept available है, तो हमें दोनों concept को perfectly समझना है, और साथ ही साथ हम देखेंगे file के opening mods कौन कौन से है, तो चले, सबसे पहले तो यहाँ पर devc++ में, मैंने एक empty file बना कर रखिये, hello.c, यहाँ पर basic structure मैंने अल्रेडी लिखा हुआ है, अब देखें, सबसे पहले तो मैं क्या चाहिए, एक file चाहिए इस पूरे program को, पूरे session को मैं दो category के अंदर divide करूँगा, सबसे पहले हम देखेंगे file reading वाला program, ओल्रेडी कोई file बनी बनाई हमारे पास पड़ी हुए है, उसके अंदर को data भी available है, तो data को हम यहाँ पर, यानि कि C language के अंदर किस तरह से fetch करवा सकेंगे, यह process को बोला file save की है न, उस location पर जाना है, for example, मेरी file यहाँ पर hello.c, documents directory के अंदर, तो यहाँ पर एक और मुझे नहीं file बना कर रख देनी है, new text document आपकी rate कर लो, इसका नाम हम कुछ भी रख सकते हो, for example, data या फिर demo.txt, अगर आप TXP नहीं भी लिखते हैं, तो भी by default notepad extension क्या लगा दे तो चल्ड़े, अब हम इसको open करेंगे notepad के अंदर, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, आपकी totally एक brand new file demo.txt बनकर आ चुके, अब यहाँ पर suppose मैं कोई भी dummy data insert कर वाता हूँ, for example, hello c language, then after welcome to rnw, इस तरह से मैंने दो lines लिख दी, चल्ड़े, मैं इसका font बढ़ा कर देता हू यहाँ से, for example, 22, तो इस तरह से अब आपको visible हो रही है, दोनो lines, तो यह होगी हमारी demo file, तो अब हमने इसको कर लिया save, अब मैंने इसको कर दिया close, तो अब मुझे क्या चाहिए, इस demo file के अंदर मुझूद दोनो lines, तो अगर कभी भी मुझे देखना होगा, तो वह मैं क्या करना होगा, इस file को open कराने आना होगा, इस तरह notpad के अंदर, तो अब यह दोनो lines हमें चाहिए, अपने c language के output के अंदर, किसी ना किसी तरह से, तो सबसे पहरे तो क्या करना होगा, यह जो हमारी file है, उसका एक creating link, उसकी connection link हमें बनानी होगी यहाँ पर c language के अंदर, समझो, ह हमारी यह notpad file है, अब इस notpad file के अंदर मुझूद, दोनो lines का content हमें कहाँ पर चाहिए, यहाँ पर चाहिए, तो किसी ना किसी तरह से, हमें यह जो file है, उसका address link कराना होगा, इसके साथ, c language के साथ, तो हमारी file का नाम क्या है, demo.txt, तो इसका link, इसकी address का link, हमें किसी ना किस किसी तरह से connect करना होगा, हमारी c language की file के साथ, तो उसके लिए आपको एक pointer बनाना होगा, क्यां दीजिएगा, उसके लिए आपको a pointer बनाना होगा, क्यूँकि हम सभी को मालुमे, pointer variable यारे क्या, किसी another variable का address store कर सकेगा, लेकिन हमें यापर कुसी another variable का address नहीं जाहिए, किसी another file का address चाहिए हमारे पास पूरी file है demo.txt हम इस पूरी file का address किसी ना किसी तरह से यहाँ पर एक variable के अंदर चाहिए तो obviously सबसे पहले pointer तो बना नहीं है लेकिन सवाल आता है कि sir क्या हम integer का बनाएंगे character का बनाएंगे किस data type का pointer हम बनाएंगे तो यहाँ पर आपके पास एक नया data type आता है file तो अब आपको capital में लिखना है file and then after आपको pointer बनाना है for example P जैसा कि हम previous session में देख चुके थे integer का pointer हम कुछ इस तरह से बनाते हैं तो अब आपको पूरी अलग file का ही address store करवाना है P के अंदर तो इसलिए आपको create करना है file data type का pointer integer का pointer नहीं तो यह ध्यान दीजेगा आप नया data type है आपका file ओके चलिए अब P के अंदर आपको store करवाना है किसका address file का address तो सबसे बेले तो आपको file के साथ connection बनाना होगा तो file के साथ connection बनाने के लिए आपके पास एक function आता है fopen ठीक है कौन सा function आता है fopen अब देखे fopen के function के अंदर आपको दो parameter pass करने हैं सबसे पहला parameter आपकी file किस location पर मौझूद है ठीक है आपकी file का location और साथ ही साथ उसका full name भी चाहिए है आपकी file का location कहाँ पर है मेरे कैस में अगर मैं बात करूँ तो यहां पर देखे documents directory के अंदर right demo.txt अब देखे फिलहाल जो मेरी file है ना c language की file उसका नान क्या है hello.c और hello.c documents के अंदर है साथ ही साथ demo.txt वो भी documents यान की इसी folder के अंदर available है तो फिर आपको यहां पर path देने वक्त कुछ भी नहीं करना आपको simple आपकी जो file थे ना demo.txt उसका name ही लिख देना है इस तरह से simple अगर आपकी यह demo.txt वाली file जहां पर आपने c file save की है अपने hello.c उसी folder के अंदर मौझूद हो तो फिर आपको पूरी location देने की जरूत नहीं है आपको save और save उस external file का नाम ही यहां पर pass करना है अगर आपने demo.txt एक फोल्डर के अंदर बनाई तो आपको यहां पर pass देना था d drive इस तरह से लिखो तेर आपको लिखना हो का d drive colon slash then after folder का नाम then after again slash then after आपकी file का नाम फिल हाल मैंरी जो demo.txt file है वो इसी location पर पड़ी हुए है जहां पर मैंने अपनी hello.c file save के है वहां पर तो मैं यहां पर ignore कर सकता हूँ पूरा path simple मैं अपना file का नहीं ही लिख सकता हूँ ठीक है यह आपका first parameter हो गया second parameter आपको देना है file का mode आपने यह जो file open करवानी है ठीक है वो किस लिए किस purpose से open करवानी है तो हमारा purpose तो clear यह इस file के अंदर मोचुद data को में क्या करना है ready करना है fetch करना है ठीक है तो file opening mods यहां पर आपको apply करना होगा r आपको simple यहां पर लिखना है r r for read त्यान दीजेगा ठीक है यहां पर अब हमारा नया concept आता है file opening mods चले तो मैं यह आपर note down करवा रहा हूँ आपको file opening mods ठीक है जिसके अंदर पहला मोड़े आपका r r stands for read ठीक है r यानी क आपको file को क्या करवाना है ready करवाना है तो यहां पर आपको r pass कर देना है हाँ आप चाहो तो इसको totally ignore कर सकोगे आप इस तरह से भी f open का use कर सकोगे यानी कि अगर आप यहां पर कोई भी दूसरा parameter नहीं पास करते तो by default यह f open जो function वो इस file को किस mod के अंदर open करेगा r mod के अं और भी कर सकते हैं तो देखें अब f open ने अपना काम कर दिया इस वाली file को read mode के अंदर open कर दिया यानकि अब behind the scene आपकी यह वाली file open हो गई और उसका जो भी address आएगा वो पूरा address कहाँ पर store कर दिया पी के अंग तो इस तरह से आपकी file open हो गई उसका address मिल गया और p नाम के pointer के अंदर वो पूरी की पूरी save भी होगी तो चलिए अब हमें simple देखना है check करना है कि सच में यह हमारी file open हो गई है या नहीं हो गई है इसके अंदर से data हम बाद में retrive करेंगे सबसे पहले हम चेक करेंगे कि यह जो आपका connection हुआ है वो successful हुआ है तो इसके लिए मैं simple यहा तो फिर आप यहाँ पर बोल सकते हो printf could not open file आपकी file open नहीं होई क्यों क्यों कि अगर in case यह वाली file available ही नहीं है आपके directory के अंदर आपके folder के अंदर तो obviously चेज़े वो open भी नहीं होगी और जब open ही नहीं होगी तो p की value क्या होगी? null होगी तो जब p की value null होगी यानिकी address मिल यहाँ ही नहीं तो आप print करवादो could not open file आपके otherwise else के अंदर यहाँ पर print करवादो file open successfully इस तरह का कोई भी आप dummy message लिख सकते हो मैं यह आप लिखूंगा file opened successfully अब मैंने save किया file को अब यहाँ से हम करेंगे compile and run और देख यह output क्या आथा है तो देखे हैं हमापर हमने successfully मिल गया file opened successfully यानि कि अब हमारी file successful open हो गए हमारी c language की file और हमारी text file दोनों को बीच में यह connection successful बन गया यानि कि अब हमें जो भी काम करना है data retrieve किसके अंदर करना है else के अंदर ना क्योंकि अगर address नहीं मिला तो ही हम if के अंदर जाएगे अगर address मिल गया तो हम गए else के अंदर अब यहाँ पर हमें सभी process करना है data को fetch करने की process तो file के अंदर से data को retrieve करने के लिए आपके पास एक function available है थ्यान दीजेगा उस function का नाम है f get s त्यान दीजेगा उस function का नाम है f get get s हम अलड़ी get s function देख चुके थे write string के अंदर get s याने की user के through string को retrieve करना लेकिन अब हमारे पास है f get s f get s याने की file के अंदर मौझूद data को retrieve करना ना की user के through तो अब देखे इसके अंदर आपको तीन अलग-अलग parameters pass करने है तो कि इसके अंदर आपको तीन अलग-अलग data types या फिर variables pass करने है तो सबसे पहला होगा आपका data then after होगी आपकी buffer size ठीके थोड़ी देर में आपको सब बता चल जाएगा and then after होगा आपका pointer यह मैंने syntax लिखी general f get s को आप इस तरह से use करना है अब देखे इस syntax को follow करते करते हम f get s को fulfill करेंगे देखिए f get s ठीके तो सबसे last से हम सिरुवात करेंगे तो हमें total यहाँ पर क्या देना है तीन parameter देना है सबसे last parameter कौन सा है pointer हमने अल्र पास कर दिया ठीक है अब हमें देनी है buffer size यानि कि जैसे कि हम file को open कराएंगे अब suppose file के अंदर 1000 line लिखी हुए कितनी 1000 lines तो आपको पता लगाना है कि at a time जब भी मेरा f get s function चलेगा मुझे उस file में से कितनी quantity के अंदर letters उठाना है यानि कि read करना है अब इसका best example में दूँग देख रहे हो ठीक है तो रिजाबर 2 से लेकर 3 गंटे तक का तो वहाँ पर क्या होता है जब भी आप video देखना start करते हो तो क्या पूरा वीडियो आपका load हो जाता है उसके बाद start होता है ने आपका video part by part थोड़ा सा load भी होता है और थोड़ा सा आपको देखने को भी मिल रह हो जाता है तो ठीक उसी तरह से आपका video smoothly चलता रहता है तो उसको बोला जाएगा buffer size तो अब हम यहाँ पर file के context में किस तरह से देखनेगी file हमारी है 1000 line की 1000 line के अंदर मुझे suppose at a time 50 by 50 characters उठाना है तो मैं यहाँ पर लिखूंगा 50 ठीक है मुझे एक ही साथ 50 character वहाँ से उठा पाना है 50 letters तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया 50 लिख दिया अब suppose first time जब भी मेरा fgetes function चला मेरी file में से मौझूद first 50 letters वहाँ से retrive कर लिए तो वहाँ से retrive कर लिए चली यह हमारी जो file थी ठीक है यहाँ से मैंने सबी characters retrive कर लिए तो यहाँ पर हम किस तरह सेव कराएंग किस variable में 50 character उस text file में से निकल कर यहाँ पर आ चुके है आपकी c language की file में तो आपको उसको कहाँ पर store तो कराना होगा ना किसी location पर तो हम क्या करते थे c language के अंदर कोई भी data हो हम कहाँ पर store करते थे variable के अंदर तो यहाँ पर भी वही चीज़ है pointer की मदर से जो आपने 50 letters file में से उठाये है उसको आपको किसी variable इसके अंदर save करना है तो सबसे पहले आपको variable बनाना होगा जिसके अंदर आपको data store करना चाहते हो लेकिन सवाल यह आता है कि sir वह variable हम किस type का बनाएंगे तो ध्यान दिजएगा यह imp line है जब भी आप file के साथ काम कर रहे होते हैं यहाँ पर doesn't matter alphabetic हो numeric हो कोई digit हो whatever हो कोई भी data हो लेकिन जब भी आप उसको उठा कर C language के अंदर लाने की try करोगे वो always and always string format के अंदर ही आएगा तो मतलब आपने वहाँ से 50 characters उठा लिए यहाँ पर C language के अंदर आप कहाँ पर store करोगे एक variable के अंदर तो उस variable का data data क्या होगा string होगा right तो suppose मैंने यहाँ पर एक string बना ली जिसके अंदर मैंने capacity pass कर दी 1000 characters की तो अब मैं का करूँगा यह जो आपने data नाम का बनाया ना variable वो data को मैं यहाँ पर कर दूँगा pass इस तरह से तो यह अब मेरा f get as function fulfill हो गया हमने एक pointer लिया एक file के साथ बना हुआ connection जिसकी मदर से उस file में से मैंने at a time 50 characters fetch कर लिए रिट्राइब कर लिए और देन वो 50 characters हमने कहाँ पर put up कर दिये एक variable के अंदर उस variable का नाम हमने क्या बताया data तो देखें यहाँ पर हमने already data नाम का function sorry data नाम का variable बनाये हुआ है जिसकी data type हमने क्या रखी string रहे ठीक है और इसकी limitation हमने क्या रखी 1000 characters तो क्या होगा जिसनी बार जितनी बार यह function चलेगा उतनी बार at a time 50-50 characters हो उठाते रहेंगे और at a time data के अंदर वो save भी करता रहेंगा तो अब हमें decide करना है कि यह fget as function हमें कितनी बार execute करना है कितनी बार run करना है तो देखें बड़ा ही simple है इसको मैं थोड़ी देर cut कर लूँगा और मैं while loop के अंदर उसको patch कर दूँगा ठीक हमें function चलाते ही रहना है इसलिए मैंने while loop के अंदर चलाया लेकिन कितनी बार चलाते रहना है यह fget as function कितनी बार चलाते रहना है तो कि जब तक इसकी value null के equals नहीं आजाती तब तक यह function हमें completely चलाते ही रहना है execute करते ही रहना है इसलिए मैंने while के के अंदर डाला लेकिन कितने बार चलाना है ठीक है वो भी आपको स्पैश्य वैकरना होगा कि जब तक इस पूरे function की value नहीं आ जाती ना तब तक तो समझे नल उसकी value कब आएगे जब भी सभी के अंदर कब आएगा always ending में ही आएगा जब भी सभी data आपके finish हो जाएंगे उसके बाद या आएगा w के बाद में got it तो इसलिए हमने f get is function को कहां तक चलाना है जब तक इस पूरे function का output हमें नल तक नहीं मिल जाता तब तक तो यह बन गई हमारी condition अब यहाँ पर while के अंदर आपको क्या करवाना है उस data को print करवाते रहना है देखें मैं यहाँ पर लिख सकता हूं printf then after percentage as और यहाँ पर हमने लिख दिया data finish ठीके देखें 50 by 50 characters at a time जितनी बार लूप चलेगी उतनी बार आपकी फाइल में से first 50 characters आते रहेंगे return होते रहेंगे और data के अंदर save होते रहेंगे और साथी साथ वो data को आपने क्या कर दिया प्रिंट बी कर दिया ओके चले अब यह सब काम हो जाने के बाद आपको क्या करना है फाइल के साथ जो आपने connection बनाया था पी के जरीए right f open के through आपने file को क्या किया था ओपन किया थ था वो purpose तो आपका fulfill हो गया आपने data को read कर लिया तो अब उस connection को आपको कर देना है close तो close करने के लिए आपके पास एक function है f close इसके अंदर आपको सिफ एक ही pointer दाड़ना है जो कि आपने अभी अभी बनाया था पी ठीक है यह जो आपने pointer बनाया था पी जिसके अंदर file को open क successful आगया hello c language welcome to rnw successful हमार output आगया ठीक है अब यह line के हमें कोई जरूद नहीं है file open successfully इसको में मिटा देता हूँ एक और बार save compile and run तो आप देख सकते हो completely hello c language हमें मिल चुका है welcome to rnw भी हमें मिल चुका है आप सब्सक्राइब कि सर यहां पर space क्यों आ रही है यहां पर space क्यों आ रही है तो देखिए सबसे पहले हम file को analysis करेंगे क्या हमने यहां पर space रखिए नहीं रखिए यहां पर आप आप देखने को मिल चुका है तो step by step आपको इस तरह से output मिलेगा हां आप एक ही साथ यहां पर लिख सकते थे 100 जितना चाहँ अब बॉफर की value दे सकते हैं suppose अगर मैंने यहां पर लिखा होता 2 तो किस तरह से output आपता आपका complete output तो आ जाता hello c language welcome to rnw लेकिन किस तरह आया माल letters यानि कि L और L वो आपके c language के अंदर file के अंदर आगे data के अंदर ठीक है तरह अगें दो characters यानि कि यह o and or space यह दो letters होगे वो यहां पर data के अंदर आगे और वो भी print होगे तो buffer की value आपके उपर है आप जो भी decide करोगे वो आप यहां पर डाल सकते हो ठीक है जैसा कि मैंने यूट्यूब वाल एक्जांपल दिया अगर यूट्यूब में आपको बड़ी सी landy movie देख रहे हो तीन गंटे तो first time जब भी आप उस movie को click करोगे उस thumbnail पर तो वो movie के पूरी load हो जाने के बाद ही आपको दिखाएगी नहीं वो movie part by part नीचे buffer होती रहेंगी और directly ही आप उस movie जो है इसी directory के अंदर बनाई है जहां पर आपकी hello.c file available लेकिन in future professional development के अंदर आपकी यह जो file थे ना demo.txt वो आप server पे बनाओगे database पे बनाओगे किसी दूसरे के PC के अंदर तो वहाँ पर से आपको connection के link बनाने होगी वहाँ पर से data आपको लाना होगा तो उसके अंदर थो जो भी आपकी मर्जिय होगा आप यहाँ पर link सकते हो तो इस तरह से काम करता है आपका f get as function चले एक बार और run कराएंगे लेकिन एक नई line में यहाँ पर add कर देता हूँ हमारी demo.txt के अंदर for example greetings for every fellow इस तरह से मैंने कोई नई line add कर दी अब again मैं यहाँ पर कराऊंगा compile and run त चुका है हमारे cmd के अंदर यानि कि हमारे इस console के अंदर तो यानि कि हमारा यह जो पार्ट है file को read करने का वो हमने successfully कर लिया तो इस तरह से आप f get as की मदद से किसी भी file को successfully run करवा सकोगे लेकिन ध्यान दीजेगा आप only only text file को ही run करवा सकोगे any other files को आप run कभी नहीं करव तो इसका आप screenshot ले लो सबसे पहले हमें बनाना था pointer check करना था हमें क्या उसकी value null है अगर null है तो हमने message print करवा देना था could not open file otherwise हमें successful f get as की मदद से file reading का logic लगाना था आपको connection जो open किया था starting वो अब हमें required नहीं है तो connection हमें कर देना है close ओके तो यह आपकी method होगे किसकी file reading के लिए हमने कुन सा mode use किया R mode file को open कराते वक्त आपको यहाँ पर specify करना था R mode ओके तो चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे file writing के और अब आपको करानी है file को write तो file को write कराने के लिए यानि कि file के अंदर data write करने के लिए आपको नए mode का use करना होगा उस mode का नाम है w w यानि कि write mode तो आप क्या करना है देखि सबसे पहले तो file को जब भी आप open करवा होगे आपको R के मदद से नहीं बलकि W के मदद से open करवाना है ठीक है फिर वही चीज़ अगर P की इंदर value null है यानि कि could not open file ठीक है आपकी file open नहीं हो रही है else अब आपको यहाँ पर logic लगाना है किसका write करने का ठीक है तो write करने का logic बड़ा ही simple चले सबसे पहले तो हमारी already opened जो file है उसको मैं analysis कर लेते हैं यहाँ पर आपके पास देखें कितनी lines है तीन lines है ना देखें अब मैं इस file को कर रहा हूँ close अब मैं क्या करूंगा एक नए data मुझे उसके अंदर insert करवाना है तो अब मैं यहाँ पर एक नए function की help ल अंदर आपको safe दो ही data आप पास करना है यानि कि दो ही parameter पास करना है सबसे पहला parameter कि आप कौन सा data insert करवाना चाहते हैं for example मुझे एक नए line insert करनी है तो वह नए line यहाँ पर भी लिख सकता हूँ for example new line ठीक है दूसरा parameter कि इस pointer के अंदर यानि कि इस pointer के through तो अलड़ी हमने pointer बना कर रखाया पी तो pointer यहाँ पर पास कर दौक भी that's all हो गया ठीक है and then after हमने connection को कर दिया close बस यह safe आपको एक ही line data को file के अंदर write करवाने के लिए ओके चले अब मैं यहाँ पर करूँगा save और हाँ confirmation के लिए मैं यहाँ पर एक print app भी करवा देता हूँ for example data writing successful ठीक है ताकि हमने बता चले data यह जो हमने new line insert करवा या है क्या वो successful हुआ या नहीं चले save के हमने file को again compile and run अब आप देख सकते हो data writing successful ठीक है यानि कि यह जो हमार नया data डालना था file के अंदर new line वो जा चुका है तो हम confirmation करेंगे देखते है क्या हो सच में यहाँ पर गया है या नहीं ठीक है तो again यहाँ पर हम demo.txt file open करवाएंगे और देखे आप new line आगे ठीक वो हमें successful यहाँ पर मिल चुकी है new line लेकिन आप सोचोगे कि sir हमारा जो पूराना data था वो तो चला गया of course जब भी आप right operation perform करोगे w mode की मदद से तो आपका पूराना data को भी भी वापस नहीं आएगा वो आपका पूराना data एकदम erase हो जाएगा delete हो जाएगा तो यह आपको बात ध्यान में रखेंगे तो चले सबसे पहले आप इसका screenshot ले लो यह आपका first way था data को insert कराने के लिए कौन से mode की मदद से w mode की मदद से किस तरह से f put as function यूज़ किया सबसे पहला parameter जो data आप insert कराना चाहते हो वो data यहाँ पर पास कर दो एक है जिस pointer के through insert कराना चाहते हो उस pointer का नाम स्पेसिफाय कर दो और हाँ अगर आप चाहो तो इस data को एक variable के अंदर भी save करवा सकते थे for example यहाँ से मैं इसको cut कर लूँगा और आपने एक string तो बना कर रखी है न तो इसके अंदर आप directly यहाँ पर save करवा सकते हैं चले for example यहाँ मैं नई string लिख दूँगा welcome to cland अब मैं क्या करूँगा यह जो data नाम के अंदर मैंने पूरी string save करवाई ना पूरा data यहाँ पर pass कर दोगा तो यह भी चलेगा तो चले सेव करवाया मैंने compile and run अब देख सकते हो data writing successful ओके अब हम चेक करेंगे हमारी notpad file को टीके dev.txt अब यहाँ पर देख सकते हो new line हमारी successful enter होकर आ चुकी है welcome to c language तो यह इस तरह से भी आप data को insert करवा सकते हो using variable तो इसका भी आप screenshot ले लो ओके चले now अब हम आगए बढ़ेंगे कि मुझे sir इस तरह से नहीं चाहिए मुझे क्या करना है जब भी मेरा program run करूंगा user के थ्रू मुझे को value retry करना है user जो भी type करेगा as a input वो मेरी file के अंदर आ जाना तो वो भी आप कर सकते हो चले else के अंदर में file क्या करूंगा एक message print करवा दूँगा printf enter any value ठीक हम user को choice देंगे enter any value ठीक है user के थ्रू स्ट्रिंग लेने के लिए हम सभी को मालूम है कौन सा function चलाना है get s ठीक है get s की मुझे से आया वा data हम कहाँ पर store को राएंगे data के अंदर एक दम scanf की तरह ही आप आपको यहाँ पर imaging करना है तो चले हमने user के थूप data भी ले लिया और वो data हमने file के अंदर put भी करवा लिया तो चले अब मैं करूंगा save compile and run तो अब हम यहाँ पर नया data pass करना है enter any value for example मैं आप लिखूंगा this is my new data अब मैंने जैसे enter किया आप देख स successfully अब हम check करेंगे again क्या मेरी notpad file के अंदर वो data आ चुका है या नहीं चले तो demo.txt को मैंने कर लिया open और हाँ आप देख सकते हो यहाँ पर successfully data आ गया this is my new data तो इस तरह से भी आप user के through कोई भी data ask कर सकते हो रिट्राइव कर सकते हो ठीक है और उसको directly file के अंदर put up करवा सको हो गए ओके तो यह आपका तीसरा मोटा इस तरह से भी आप data को insert करवा सकते थे किसी file के अंदर तो चले इसका भी आप screenshot ले लो then अब आपका last concern आपके दिवाग में अभी भी question हो रहा होगा कि sir no doubt हम data write करना सीख गये लेकिन जो हमारे file के अंदर पूराना data मोजुद था वो भी फिलार क्या हो रहा है पूराना data चले जा रहा है delete हो रहा है then आपका नए डेटा पास हो रहा है तो हमें क्या करना है पूराना data तो रखना ही है नए डेटा भी साथ ही साथ सा स्टोर करना है तो इसके लिए अब आपका तीसरा last mode आएगा append mode कुंसा mode append mode अब देखें प्रोग्रामेटिकल लिए आपको यह फर्स्ट ताम आइप थिंक नहीं वर्ड देखने को मिला वोगा append ठीक है आगे जाकर जितनी भी प्रोग्रामिंग लेंगज आप सिखोगे ठीक है उन सभी के अंदर append वर्ड आएगा append यानिकि क्या अगर मैं आपको बताओ append यानिकी जो आपका पूराना डेटा है न वो तो as it is रहेगा पूरानी वेलियो as it is रहेगी जो भी आप नहीं वेलियो इंसेट करवाना चाहते हो वो भी उसके साथ joint हो जाएगी उसको बोला जाता है append येके तो write और append के अंदर ये दोनों डिफरे वो डेटा आप डिलिट नहीं होगा तो सबसे ज्यादा इन दोरों में से बेनेफिशियल कौन है वो बिसले आपको होगे कि sir append mode तो हम यहाँ पर कर देंगे a for append mode अब same to same हमें कुछ भी चैनल नहीं करना था simple यहाँ पर append mode को replace करना था ओके चले मैंने save किया again किया compile and run अब मै नया डेटा डालूंगा for example new data with append mode ठेक है testing line डाली ओके data rating successful चले अब मैं क्या करूंगा test करूंगा हमारी demo.txt file को तो देख सकते हो आप new data with append mode नया डेटा भी आ गया और यह जो पुरान डेटा था वो तो safe लेकिन आपने notice किया होगा new line किंदर नहीं आया जो भी हमारा पुरा यह डेटा देखे start हो गया तो मैं क्या करूंगा suppose एक बार और मैं आपको दिखाऊंगा थ्यान दीजेगा अब मेरे पास दो sentence this is my new data और new data with append mode अब अगर मैं तीसरी line इंसेट करवाना चाहता हूं तो मैं अपकोर्स कर सकोंगा देखे again file को compile and term suppose मैं यह आप लिखा simple welcome एक और एंटर किया ओके successful आ गया चलिए देखते है text file को तो देखे last में welcome भी आपको मिल गया यानि कि आपको data तो मिल रहा है लेकिन एक की line के अंदर horizontally मिल रहा है तो इसका solution हम क्या करेंगे इसका solution हम क्या करेंगे देखिए simple है आप f put s की मतलब से क्या insert करा रहा हो data insert करा रहा हो न ठीक है लेकिन data आपको कहाँ पर insert कराना है new line के अंदर यानि कि किसी ना किसी तरह आपको slash and manually insert कराना होगा file के अंदर ठीक है तो file के अंदर insert कराने के लिए हमारे पास a key function है फिलाल f put s ठीक है तो file के अंदर में फिलाल कौन सा data insert कराना है slash and किसके जरीए pointer के जरीए that's all बस उतना आपको करना है आप f put s जितनी बार चाहो उतनी बार यूज़ कर सकते हो जैसा कि हम अल्री प्रिंटेफ या फिर स्कैनर को करते है तो सबसे पहले देखे f put s की मदर से मैंने क्या insert कराया slash and यानि कि file के अंदर जाने के बाद slash and क्या हो जाएगा new line के अंदर transfer हो तो चले अब मैंने किया save again compile and run अब suppose मैंने आप लिखा future is bright इस तरह से मैंने new line लिग दी चले enter किया data write successful आगया चले देखते है हमारी c language की text file को demo.txt तो देखे future is bright new line के अंदर आगया ठीक है आना चाहिए था यहाँ पर add में लेकिन कहा पर आया new line के अंदर यानिकि successful जो हमा करेंगे compile and run suppose मैंने लिखा again new data enter किया data writing successful चले again open कराएंगे अपनी text file को तो देखे अगें new data वाली file अब हमारी completely new line में से ही start हो रही है तो इस तरह से आपको करना था file writing का program चले इसको भी आप screenshot ले लो नोट डाउं कर लो यह था आपका f put s का menu तो आपके पास file के इंदर data को पहुंचाने के लिए दो mods available है एक होगा आपका write mode यानि की w और एक होगा आपका append mode यानि की joint mode अब simple meaning है append करो यानि की पूराना data रहेगा साथ ही साथ नया data जो आपने अभी भी insert करवाई है वो भी रहेगा write यानि की क्या आपने एक बार write कर दिया तो जो नया data आप write कर रह होना पूरी file में वही रहेगा जो पूराना data अब तक था वो automatic erase हो जाएगा तो यह दोनों mods में आपको difference याद रहता है एक और बार आप बोलोगे कि सर हम बार बार नया data insert करवा रहे है और साथ ही साथ हमें वो check भी करना पढ़ रहा है कि वो insert हुआ है या नहीं हुआ तो वो check करने के लिए हम फिलाद क्या करता है यहाँ पर folder के अंदर जा रहे है और बार आम हमें इस file को क्या करना पढ़ रहा है open कराना पढ़ रहा है तब जाकर हम data को visible कर सकते हैं लेकिन कई लोग ऐसे भी होगे कि सर हमने already insert तो करवा लिया ना तो वो insert होई गया होगा तो जाकर बार बार notpad में वो file देखने की जरूर नहीं है लेकिन ध्यान दीजेगा एक बार अगर आपने किसी file को किसी particular mode के अंदर open किया हुआ है तो वो फिर उसी काम के लिए open की हुई है for example फिलाल हमने इस file को किसके लिए open करवाया a के लिए na a यान कि append के लिए तो अब आप इस p की मदश से इस pointer की मदश से file के अंदर मुझूद data को read नहीं कर सकते हो अब सीफ append ही कर सकते हो अगर आपने लिखा होगा w तो फिर अब आप इस p की मदश से इस file के अंदर data को सीफ write ही कर सकते हो read नहीं कर सकते हो अगर आपने लिखा होता r यान कि अब आप pointer की मदश से इस file का data only देख सकते हो read कर सकते हो आप अब write नहीं कर सकते हो तो तीनों mods का अपना अलगलग काम तो देखें सबसे पहले हमने करवाया append append वाला काम हो गया उसके बाद हमने connection कर दिया close तो again अब में नया connection बनाना होगा लेकिन इस बार append mode में नहीं बलकी read mode तो again मैं यह वाली line को use करूँगा और यहां पर again उसको open करूँगा लेकिन इस बार किस के अंदर r के अंदर read mode के अंदर अब मैं क्या करूँगा again वो इस वाला check लगाऊँगा फाइल के अंदर address आया है या नहीं pointer के अंदर otherwise else के अंदर else के अंदर अब आप logic write करोगे किसका file के अंदर मौझूद data को ready करने का तो वहाँ पर हमारा same logic है while loop लगानी है simple ठीक है उसके अंदर हमें किस function को call करना f get s को ठीक है कब तक जब तक इसका output null नहीं आ जाता तब तक ठीक है अब हम सभी को मालूम है f get s के अंदर हमें 3 चाहिए parameters सबसे पहले तो कोई data चाहिए उसके बाद buffer चाहिए for example 50 उसके बाद pointer चाहिए जो कि हमने अलड़ी बनाया है ठीक है जितनी बाद data आता जाएगा आपने print करा देगे data के अंदर तो यहाँ पर हमने simple statement लिग देना है print tab data के अंदर sorry यहाँ पर आएगा आपका percentage as and then after आपका data ठीक है उसके बाद यह पूरा चीज आपकी खतम हो जाए then after आपको कर देना है again वो connection close if close की मदज ठीक है तो चलिए यहाँ पर एक काम करेंगे यह हमारा पूरा प्रोग्रम नीचे वाला हो गया read का और उपर वाला पूरा प्रोग्रम हो गया append का तो जैसी append हो जाता है आपका data rating successful हो जाता है उसके बाद यहाँ पर simple में एक divider बना दोबा printf slash and slash and ठीक है again slash and slash ठीक है simple distribute करने के लिए चले अब मैंने save किया अगर यहाँ पर करूँगा compile and run तो देखे अब हमें नया data डालना है ठीक है for example last data enter किया तो देखे data rating successful आ गया और पूरी file का content मुझे यहाँ पर मिल भी गया और आप देख सकते हो last data भी आ गया देखे last line के अंदर जो अब भी डाला तो यहाँ पर ही आपकी file check हो जा रही है अब आपको बार बार documents directory के अंदर जाकर आपकी file को open कराने की जरुवत नहीं पड़ेगी ठीक है चले एक बार और run कराऊंगा for example my c language enter किया तो देखे again आपको मिल गी my c language ठीक है तो यह आपने दो चले तो यह था हमारा file handling का concept यहाँ पर आपका chapter number 13 file handling होता है finish और साथ ही साथ हमारा c language का course भी यहाँ पर end होता है अब आप c language को सीखने के बाद c plus plus या फिर जावा जैसी language को भी सीख सकते हो और अब आप कोई भी बड़ी it field के अंदर अपना career बना सकते हो for example python flutter android ios etc तो i hope आप इस course के माद़ सी language की fundamentals clear हो गए होगी आपका logic building भी clear हो गया होगा best of luck for your future अपका आपका बना सकतर हो आपका ख। झाल झाल